Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to movieshuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, जेन्युइनली आप इस मूवी में उलझोगे कि नहीं उलझोगे उसी की सारी डिस्कशन करेंगे। काफ़ी यूनिक तरीके की मूवी है, थोड़ी लीनियर भी चलती है, लेकिन सेकेंड हाफ के अंदर काफ़ी कुछ उलट फेर भी होती है। तो क्या आर्यन और सफ़ीरा को ये जो लव स्टोरी है, बहुत से लोगों को बहुत सारी स्टोरी पता ही चल गई होगी कि ट्रेलर में काफ़ी चीज़ें एक्सपोज करी गई हैं, बट जो चीज़ नहीं एक्सपोज करी गई है कि ये जो कन्फ्लिक्ट है ये कहाँ से अराइज होता है। आर्यन जो कि एक मॉडर्न इंसान है, थोड़ा सा एक्सट्रोवर्ट भी है, लेकिन अंदर ही अंदर जो है थोड़ी सी लोनलीनेस है, उसको अट्रैक्शन हो जाती है सफ़ीरा से जो कि एआई रोबोट है, और ये जो अट्रैक्शन होती है लव के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। क्या इतनी ईजी होगी ये लव स्टोरी? क्या सफ़ीरा जो कि एक रोबोट है उसके अंदर कोई इमोशन आ पाएंगे कि नहीं आ पाएंगे? क्या वो रियल हैं कि नहीं है? और अगर ये रियल है तो क्या फैमिली इसको रियल मान पाएगी कि नहीं मान पाएगी? इसको एक कॉमिक तरीके से डिलीवर किया गया ताकि जब आप देखें इसको तो एक तो इनकी लव स्टोरी के अंदर आप कम्प्लीटली इंडल्ज हो जाएं विद फैसिनेटिंग सॉन्ग्स जो कि बहुत ही बढ़िया म्यूज़िक है, और एट द सेम टाइम जो फैमिली मेम्बर्स का जो एक्सपोजर है धीरे धीरे करके कि कैसे उनको पता चलता है कि शायद ये लड़की ही जो है वो एकदम ह्यूमन जैसी नहीं लग रही है। तो ये जो डायलॉग्स हैं यहाँ पर, जो कॉन्वर्सेशंस हैं सबके बीच के अंदर, वो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो मैं ये कह सकता हूँ कि अमित जोशी साहब की जो डायरेक्शन है वो अच्छी है, जिसके अंदर आपको रोमांस भी दिखता है। It is very well performed, सब एक्टर्स ने बहुत अच्छा काम किया है। यूनिक कॉन्सेप्ट है, it is quirky, it is sad, it is fun, it is hopeful as well, क्योंकि जहाँ पर आपको बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न दिखते हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा हाई पे लेके जाता है, जहाँ पर आपको फैमिली अफेयर से लेके लव से लेके क्वेश्चनिंग तक लेके जाता है कि ये कैसे पॉसिबल है। एंड एंड जो है वो थोड़ा सा रियलिज़म की तरफ भी इंडिकेट करता है। वो रियलिज़म क्या है वो आप देखना, यहाँ पर आपको एक आधा कैमियो भी देखने को मिलेगा और वो सरप्राइजिंग कैमियो आपको अच्छा भी लगेगा, तो इंटरेस्टिंग है। तो ओवरऑल बेसिस पे जो इसकी प्रमाइस है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी, बट पूरी मूवी जो है वो एक ही इंसान ने अपने कंधे के ऊपर उठाई है। और you will see Shahid Kapoor a lot, but having said that ऐसा नहीं है कि सिर्फ Shahid Kapoor ही आपको दिखने वाले हैं। जो इनकी फैमिली है, उनकी जो डिस्कशंस हैं, जो वो बैंटर पास कर रहे हैं या फिर जो कॉमिकल बातें कर रहे हैं, वो आपको भी इंटरेस्टिंग लगेगा। धर्मेंद्र का छोटा सा रोल है, ज़्यादा नहीं है। डिम्पल कपाड़िया का रोल इंटरेस्टिंग है क्योंकि एक वो भी साइंटिस्ट दिखाई गई हैं और जो कॉन्वर्सेशंस हैं वो इंटरेस्टिंग हैं, और एट द सेम टाइम इसको सिंप्लीफाई करके बताया गया है। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको इतना ज़्यादा एआई के बारे में आपको एजुकेशन देने की कोशिश करी जा रही है, they just touched upon a topic. Rakesh Bedi को काफ़ी टाइम बाद देख के अच्छा लगा मुझे, अनुभव भी हैं इसके अंदर, बट बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना है इनसे। uh, ये स्टोरी को कॉम्प्लिकेट करने में आपकी मदद करते हैं क्योंकि जो ये बातें करेंगे वो उससे मौका मिलता है Shahid Kapoor को और तरकीबें लगाने का, छुपाने का, जो आपको मज़ा यहाँ पर देता है। तो डायलॉग्स और जो बैंटर्स हैं वो As part of the story building ही है, एक्सपोजे है सो टू से जो होता है और उसके बाद क्या कुछ होता है वो आप देखते हैं। तो ओवरऑल बेसिस पे I think with the cameo at the end आपको मज़ा आएगा ये देखने में और फैमिली अफेयर भी होगा। अब थोड़ी सी डाउन साइड की भी बात करते हैं। अ, देखो जो न, अगर कोई इंसान अगर इसको रोम कॉम समझ के जा रहा है और, अ, Shahid Kapoor और सफ़ीरा यानी कि kriti sanon की बहुत ज़्यादा कहानी देखने की कोशिश कर रहा है तो उसको थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है, क्योंकि पहले बिल्डअप के बाद और बीच-बीच में आपको ये ज़रूर दिखते हैं, बट ज़्यादातर जो है आपको फैमिली और उनके जो, अ, एक्शंस हैं वो, अ, पे ज़्यादा कंसंट्रेट किया गया। तो आपको लीड पेयर कभी-कभी ऐसा लगेगा कि दिख नहीं रहा, मुझे और दिखना चाहिए। हालांकि आपको ट्रेलर से ये लग रहा होगा कि यार कितने सारे गाने हैं, ये है वो है, तो आपको कितना ज़्यादा दिख रहा है, but it is largely a family, uh, story जो कि एक्सटेंडेड फैमिली, चाची ताई सब जो उनके हरकतें हैं वो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेंगी। But at the same time आपको कपल जो है वो कभी-कभी मिसिंग भी लग सकता है। बाकी कुछ लोगों को शायद ये डाइजेस्ट भी ना हो क्योंकि ये बहुत ही अनरियलिस्टिक जोन के अंदर भी है। तो आप आज के टाइम से ये इमेजिन कर सकते हैं कि भाई ये, अ, रोबोट ऐसे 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 भी बिहेव कर सकता है, which is almost like a human only, and then suddenly एक स्विच टर्न हो जाता है जिसके अंदर वो रोबोटिक तरीके से भी बिहेव करने लग जाती है। तो जो राइटिंग है स्पेसिफिकली सफ़ीरा के रोल के अंदर वो एज स्मूथ एज टर्मिनेटर नहीं है, यहाँ पर थोड़ा सा क्रिएटिव लिबर्टीज़ यहाँ पर ली गई हैं। बट ओवरऑल बेसिस पे आपको Shahid Kapoor का डांस और उसकी energy and his performance, his uniqueness, his work, या, uh, और जो उसका एक्सट्रोवर्ट तरीका है यहाँ पर लोगों से डील करने का, वो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। मेरा Movie Shuvie स्कोर इसके लिए रहेगा 8 out of 10। It's a decently good watch, you will enjoy it and it will, it's not a laugh riot but it will always give you a smile. Bye bye.